इन्सीपी शरत पवार गुट ने काटोल विधान सभासे पूर्व ग्रह मंत्री अनिल देशमुक को टिकट दे दी है लेकिन अनिल देशमुक के बयान से ऐसा लगता है कि इस सीट से अभी भी उनका चुनाव लड़ना पूरी तरह तैन नहीं है टिकट मिलने बावजूद अनिल देशमुक का यह कहना कि कार्यकरताओं से चर्चा करने के बाद चुनाव कौन लड़ेगा इस बात का फैसला किया जाएगा उनका यहाँ बयान यहाँ सवाल पैदा करता है कि क्या अनिल देशमुख अपने बेटे सलिल देशमुख का राजनीतिक करियर संबारने के लिए उन्हें काटोल से चुनाव मैदान में उतारने की तैयारी में तो नहीं है सलल देशमुख को उमीदवार बनाने की बात पर अनिल देशमुख ने कहा कि अंतिम निर्णय वरिष्टों और कार्य करताओं से राय लेने के बाद ही किया जाएगा कि काटोल अनिल देशमुख या सलल देशमुख कौन चुनाव लड़ेगा वहीं सलिल देशमुख को उमीदवार घोशित करने की अनिल देशमुख की व्यक्तिगत राय पूछने पर उन्होंने कोई उत्तर नहीं दिया पहली लीस जाईर की है उसमें काटोल मद्दार संगत से अनिल देशमुख मतलब मेरा नाम डिकलियर किया है हम एक दो दिन में हमारे सभी पार्टी के जो कार्य करता है उन से भी चर्चा हम करने वाले और पार्टी से चर्चा करके अनील देशुक चुनाओ लड़ेंगे या सलील देशुक चुनाओ लड़ेंगे इसका अंतीम निर्णे हम दो दिन में करेंगे और इसके बारे में वरिष्टों से चर्चा हुई है और सभी हमारे पार्टी के कारेकरदा से चर्चा करके हम निरने लेके 28 तरीक को जो भी निरने होंगा उस प्रकार का फॉर्म भरेंगे